हेलो स्टूडेंट्स, आज मेरे साथ कोई किसी प्रकार का ब्लैक बोर्ड नहीं है, कोई पढ़ाने का मार्कर नहीं है, बल्कि मैं आप लोगों के साथ में आज वो चीज़ शेयर करने जा रहा हूँ, क्योंकि एग्ज़ाम बिल्कुल पास में आने पर स्टूडेंट्स की, ज़्यादातर स्टूडेंट्स की तैयारी का हाल बहुत बुरा हो जाता है। कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो पढ़ रहे हैं लेकिन उनको रिवीजन का टाइम नहीं मिलता है और एग्ज़ाम बिल्कुल पास में आ जाते हैं। अब विशेष रूप से अगर हम English की बात करें, हर क्लास के लिए मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए इतनी सारी बुक्स, ये आपके सबके जो आपके कोर्स में चल रही हैं अलग अलग क्लासेज में, वो सारी बुक्स यहाँ पर साथ में इसलिए लेकर आया हूँ क्योंकि ये जो बुक्स हैं इतनी सारी, हर क्लास में कम से कम आपके टू बुक्स हैं और राइटिंग पार्ट और ग्रामर पार्ट वो बिल्कुल अलग साथ में ऐड है। इनको इतनी सारी चीज़ों को एक साथ याद करना और फिर इनमें से कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि राइटिंग पार्ट है उसका भी कोई पार नहीं है, कहीं से भी कोई सा भी क्वेश्चन दे दिया जाता है। ग्रामर है उसके रूल्स इतने होते हैं, उन रूल्स को याद रखना, हर रूल का एक सेंटेंस होता है, उस सेंटेंस को फिर सही तरीके से वहाँ पर सही करके आना, और फिर मेन चीज़ है क्वेश्चन आंसर्स। और विशेष रूप से जो हम हिंदी भाषी लोग हैं या यूँ कहें जो लोकल अपने स्थानीय क्षेत्रीय भाषा बोलते हैं, उनका विशेष रूप से English से दूर दूर तक कोई नाता नहीं होता है। ना तो वो English घर में सुनते हैं, न मोबाइल में वो English से रिलेटेड, English बोलने से रिलेटेड कोई वीडियोस देखते हैं। कमेंट्री भी हम सुनते हैं तो हिंदी में सुनते हैं, बात भी करते तो हिंदी में करते हैं, और शायद हिंदी में ही हम ज़्यादा अच्छे समझ पाते हैं। यहाँ तक कि जहाँ पर हम पढ़ाई करते हैं वहाँ पर भी हम यही आशा करते हैं कि ये टीचर इस चीज़ को हमें हिंदी में समझा दें, हिंदी में ट्रांसलेशन कर दें, कुल मिलाकर हिंदी हिंदी हिंदी। अब बात ये आती है, सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि जब हम हिंदी में ही हर चीज़ पढ़ रहे हैं तो फिर उसको वहाँ English में कैसे लिख कर आए, क्योंकि पेपर तो English का होना है। जब पेपर English का होना है, कॉपी में English में लिखना है, तो हमने तो हर चीज़ पढ़ी तो हिंदी में है। जो टीचर ने पढ़ाया वो English में बुक थी, English का चैप्टर था, हर चीज़ English में थी, लेकिन आज हमें याद है, दूर से भी कुछ याद आ रहा है तो वो याद आ रहा है हिंदी में। मेन दिक्कत यह है कि उस हिंदी को हम English में लिख कर कैसे आए।
और अगर हमें हिंदी में याद है, English में लिखना नहीं आ रहा है, तो हमने जो मेहनत की वो सब बेकार हो गई। इस पर चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों के पास में एग्ज़ाम बिल्कुल नज़दीक आने के बाद भी अगर तैयारी नहीं है, जैसे मान लीजिए ये इलेवेंथ की बुक है, ऐसी ही एक और बुक यहाँ पर चलती है, दो बुक्स चलती है, और ये नाइन्थ की बुक है, ऐसे ही आपकी टेंथ की बुक है, खूब सारी आपकी इतनी बड़ी बड़ी। अब इनको करना आसान है, लेकिन इनके चैप्टर्स और इनको पढ़ना और इनके अंदर के क्वेश्चन आंसर्स याद करना और उनको लिख के आना आसान कार्य नहीं है। तो फिर क्या किया जाए? मान लीजिए इतनी सारी बुक्स हैं, इन बुक्स को हम याद कैसे करें, इन बुक्स की तैयारी कैसे करें, इनके क्वेश्चन आंसर याद कैसे करें? कम समय में सबसे बेस्ट तरीका अब मेरे हिसाब से अगर है जो आप लोग अपना सकते हैं, वो है उस चैप्टर का आप लोगों को पूरा आइडिया होना। क्योंकि क्वेश्चन अगर मैं आपको बताऊं, ये पांच क्वेश्चन है, सात क्वेश्चन है, कोई भी बता रहा है, कोई भी टीचर, मैं मेरी तरफ से ये कहना चाहूँगा कि आप स्वयं अपना चुनाव कीजिए कि आपको कितना ध्यान है चैप्टर, चैप्टर के अंदर से, क्योंकि उसने पांच क्वेश्चन बताए, छठा आ गया और आ गया, तो आप क्या करेंगे ये बताइए। क्या उस टीचर से बाद में जब पेपर ही हो गया फिर आप कमेंट करेंगे सर आपने बताया नहीं आया, क्या कर लोगे आप उसका? नहीं आया तो नहीं आया भैया, मेरा गेस था। दूसरा आ गया, मैं क्या करूं? आप पूरा डिटेल में चैप्टर पढ़ते, आपको पता होता। अब और विषय भी इतने होते हैं कि कभी-कभी हम क्या करते हैं, इन सब्जेक्ट्स पर ध्यान नहीं दे पाते, कंपलसरी सब्जेक्ट्स को उतना टच नहीं कर पाते हैं, और वहीं पर हमसे सबसे बड़ी भूल हो जाती है, क्योंकि मार्क्स तो उसके भी वही हैं और इसके भी वही हैं। अगर इसमें मार्क्स नहीं आए तो ये पूरा परसेंटेज खराब कर देगी। तो आपको करना क्या है, उस चैप्टर का आपको आइडिया होना चाहिए। जहाँ तक हो, जहाँ तक हो, मान लीजिए अभी आपके पास समय नहीं है, कुछ दिन बाद में जब आपके पास समय हो, जैसे अभी मान लीजिए आपकी हाफ ईयरली एग्जाम है, अगर आप हाफ ईयरली एग्जाम हैं तो उसके बाद में आपको दो महीने मिलेंगे। लेकिन अगर मान लीजिए आपको वार्षिक परीक्षा में है और आप इस स्थिति में हो कि आपके कुछ दिन बाद में आपकी परीक्षा है और आपकी तैयारी नहीं है, तो यकीन मानिए आप लोगों के लिए इससे बुरी स्थिति कुछ भी नहीं हो सकती। ये एक कड़वी बात है। क्यों? क्योंकि कुछ दिनों में पूरा कोर्स कंप्लीट करना आसान कार्य नहीं है, लेकिन फिर भी एक आशा की किरण है, और वो आशा की किरण वो है आपकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। जी हाँ, पी वाई क्यूज। क्योंकि आपको जैसे हम हमारे चैनल पर अधिकतर बोर्ड क्लासेज हैं और जो लोकल क्लासेज हैं उनके भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनाते हैं, उनको देखिए कि किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि उनको याद कर सकते हो आप। अब समय कम है तो अब वो समय नहीं रहा कि आप पूरा चैप्टर, क्योंकि ट्वेल्थ में, टेंथ में, इलेवेंथ में, नाइन्थ में भी इतने बड़े बड़े चैप्टर्स हैं कि उनकी समझ कहाँ से याद रहेगी। चैप्टर बीस बीस बाईस चौबीस पेज के हैं, अगर आपने शुरुआत में नहीं पढ़े उनके बारे में तो दिक्कत खड़ी हो सकती है। तो पी वाई क्यूज और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस ये आपके लिए बहुत ज़्यादा कारगर हो सकते हैं अगर आपके एग्जाम बिल्कुल पास आ गया और आपको कुछ भी पता नहीं है, क्योंकि पक्का उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, बिल्कुल आउट से बहुत कम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पहली बात तो ये। दूसरा, आपके जो हम विशेष रूप से अपने चैनल पर वो चीज़ बनाते हैं कॉमन वाली, कॉमन वाली यानी कि राइटिंग पार्ट में जो लेटर है कॉमन वाला, application है कॉमन वाली, पैराग्राफ है कॉमन वाले, उनको अच्छे से तैयार कीजिए अगर वक्त नहीं है तो। और अगर वक्त है तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि ग्रामर है उसको पढ़ने के बाद आप कहीं से भी जितना हो सके एक्सरसाइज कीजिए, टेस्ट दीजिए जितना हो सकता है, क्योंकि एक व्यक्ति को सफलता तब मिलती है जब वो उस चीज़ में प्रैक्टिस करता है। क्वेश्चन आंसर्स की रही बात तो आप लिख लिख कर याद कीजिए, जितना भी हो सके आपको जितने क्वेश्चंस याद हो सके याद कीजिए। और सबसे बेस्ट है कि जैसे हम वीडियोज बनाते हैं, दस क्वेश्चंस ले लिए, उनका एक आंसर ले लिया, उसी से बनाए कि भैया यहाँ से ये लिख दो, यहाँ से ये लिख दो, ऐसे करके ये चीज़ें कहाँ काम आती है, क्योंकि मुझे पता है, मैं इस चीज़ को समझता हूँ। हर कोई कह देता है पढ़ा नहीं तूने, तूने ये नहीं किया, अब क्या होगा। अरे क्यों नहीं होगा, वो नहीं पढ़ा तब भी आपको उसके लिए कुछ करना होगा, क्योंकि वो आपके पास एक आशा लेके आया। मान लीजिए बच्चा है, गलती हो गई, उसके पास समय नहीं था या था तो उसमें इतनी समझ नहीं थी, अब उसमें थोड़ी समझ आई, लेकिन क्या हम उस समय उसको धुतकार सकते हैं? नहीं, उसकी हेल्प करनी होगी। और हेल्प सबसे बेस्ट यही है कि जितना आप कंटेंट को सॉर्ट कर सकते हैं और उनमें से जितने सेलेक्टेड चीज़ें आप पढ़ सकते हैं वो पढ़िए। अब मूल दिक्कत यह है कि सेलेक्टेड चीज़ बताए कौन। सेलेक्टेड सेलेक्टेड चीज़ आपको मिलेगी एक ऑथेंटिक टीचर के पास। कोई ऑथेंटिक एक ऐसा टीचर हो, चाहे वो ऑनलाइन हो या आप जहाँ पढ़ रहे हैं वहाँ हो, वो आपको बताएगा भैया ये चीज़ें हैं, ये पी वाई क्यूज है, यहाँ से ही ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, या आप स्वयं आपके टीचर बन सकते हैं। एक दो तीन तरह की जो भी आपके पास अवेलेबल है, जहाँ पर पुराने क्वेश्चंस आपको मिल जाएं वहाँ पर आप उन चीज़ों को देखिए। ओल्ड पेपर्स को, जो हमने भी ऑलरेडी वीडियोस बनाए हुए हैं ओल्ड पेपर्स के, आप चाहे तो वो भी देख सकते हैं, कंटिन्यू आ रहे हैं, वहाँ पर आप देखिए। राइटिंग पार्ट में भी घूम फिर कर वही चीज़ें बार बार पूछी जाती हैं जो पुराने पेपर्स में पूछी गई है, बस थोड़ा बहुत इधर उधर से कर देते हैं टॉपिक को, तो ऐसा घबराने की कोई बात नहीं है।
कि समय कम है तो अब हमारा क्या होगा। हाँ, ये हो सकता है कि कुछ मार्क्स कम हो जाए, क्योंकि एक तो डीप में पढ़ना, डिटेल में पढ़ना और बात होती है, कुछ दिन पहले पढ़ना और बात होती है, लेकिन फिर भी हम उस बुरी स्थिति से बच सकते हैं, हम बहुत कुछ लिख कर आ सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ मैं आपको बताऊं, जहां पर आपको मार्क्स पक्के मिलेंगे वो, वो है हर क्लास में पैसेजेस आते हैं। पैसेज को लेकर बच्चा बहुत ज़्यादा और कॉन्फिडेंट होता है कि पैसेज का क्या सीखना यार, ये तो मुझे आता है, लाइन मिल गई, वर्ड मिल गया। मैंने लगभग 10-20 video बना रखे हैं पैसेज के, जहाँ पर मैं ये चीज़ आप लोगों को बताता हूँ कि केवल वर्ड मिलने से, लाइन मिलने से पैसेज का आंसर सही नहीं होता है। मैं खुद बोर्ड की कॉपी चेक करता हूँ। इस बार भी मैंने 800 बोर्ड की कॉपी चेक की और मुझे कई स्टूडेंट्स ऐसे मिले जिनकी कॉपियाँ मैंने चेक की, वो पैसेज में भी मार्क्स नहीं लेकर आए और फेल हो गए। उसकी वजह क्या रही, उनका और कॉन्फिडेंस कि हम तो पास हो जाएंगे और लाइन मिला देंगे। ये गलती कभी मत करना। पैसेज इतने कीजिए कि प्रैक्टिस वाले कीजिए, और साथ ही उसकी जो सिनोनिम्स एंटोनिम्स है वो कैसे सेलेक्ट करते हैं वो भी मैंने video बनाया हुआ है कि कैसे हम मीनिंग ढूंढते हैं, क्योंकि बच्चे तुक्के लगा कर आ जाते हैं और हर पैसेज में एक दो क्वेश्चन ऐसे देने लग गए कि find out the word, similar word, synonyms, opposite, ये चीज़ें ये भी आप करके आइए, क्योंकि पैसेज आपको सबसे पहले कॉन्फिडेंस देने वाला English का ऐसी चीज़ है जो हर बच्चे के लिए संजीवनी है। राइटिंग पार्ट, ग्रामर और ये क्वेश्चन आंसर। अब बात करते हैं हम हिंदी में याद किया तो English में कैसे लिख कर आए। जी हाँ, ये मैंने शुरुआत में बताया था video की। सबसे पहले तो देखिए कि आपको हिंदी में याद है अच्छी तरीके से तो बहुत अच्छी बात है। उस हिंदी को आप जितना हो सके शॉर्ट शॉर्ट, बिल्कुल वेरी वेरी शॉर्ट, बहुत छोटे छोटे सेंटेंस बनाइए English के सिंपल लैंग्वेज में। जैसे मान लीजिए किसी भी क्लास का हम, अ, उदाहरण ले लेते हैं, जैसे नाइन्थ का ले लिया हमने कि मार्गी की माँ थी, उसने काउंटी इंस्पेक्टर को क्यों बुलावा भेजा। मान लीजिए क्वेश्चन आ गया, why did Margie's mother send for the county inspector. अब आपको ये पता है कि मार्गी का कंप्यूटर था, वो बार बार उसे टेस्ट दे रहा था, टेस्ट ले रहा था, उसमें कुछ हो गया था। अब इसको लिखें कैसे, तो Margie's mother send for the county inspector. सबसे पहले तो इंप्रेशन बनाने के लिए वाई से क्वेश्चन आ रहा है, तो आपको क्या करना, उस क्वेश्चन से ही आंसर बनाना शुरू करना है। मार्गीज मदर डिड हटा दो, send for the county inspector because. अब कुछ भी नहीं पता तो मार्गीज मैकेनिकल टीचर या मार्गीज कंप्यूटर कुछ तो याद आएगा, इतना तो ध्यान आता है। ये कंप्यूटर क्या हो रहा था, टेस्ट के बाद टेस्ट दे रहा था, was giving her test after test, ये हो गया, लिखा ना आपने।
जैसा भी आया आपने लिखा, हाँ यार टीचर सोच लेता है कि नहीं इसको लिखना आता है। कुल मिलाकर मैंने क्या बताया, अभी आपने लिखा, क्या हुआ, आपने बिल्कुल शॉर्ट आंसर, शॉर्ट सेंटेंस बनाए छोटे छोटे और उनको लिखा। कुल मिलाकर हिंदी में पढ़ते हैं, English याद नहीं रहती, लेकिन कोशिश करते हैं तो English भी लिख कर आते हैं। और जब आप एक बार लिखना शुरू कर दोगे, मैं ये मानता हूँ कि गलत लिखोगे, लेकिन एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप सही लिखोगे। क्यों? क्योंकि पहले आप उनको याद कीजिए, ये उस टाइम की स्थिति है जब आपको याद नहीं रहा तब। पहले तो आप याद कीजिए, क्योंकि जितना याद करके जाओगे, भले ही अभी भूल जाओ, लेकिन एग्जाम में कुछ हमारे कहीं ना कहीं मेमोरी कार्ड में पड़ा हुआ है तो ज़रूर से याद आ ही जाता है। ऐसी वीडियोज आप लोगों के लिए मैं कंटिन्यू बनाऊंगा, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जो बच्चे English बोलते नहीं हैं, English उतनी लिखते नहीं हैं, उनके लिए इन वीडियोज़ की बहुत ज़रूरत है, उनको कॉन्फिडेंस देने के लिए। अगर आपको कोई चीज़ पूछनी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए, video को ज़रूर लाइक शेयर कीजिए और अपने चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.